नमस्कार दोस्तों, मैं हूं दिव्यांश और आज मैं आपके लिए बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट टॉपिक जो एग्ज़ाम में कई बार आता है और काफ़ी स्टूडेंट्स को इनके बारे में नहीं पता होता, the difference between lie and lay. काफ़ी बार एग्जाम में आता है और कई बार कंफ्यूजन ये हमें मिलता है और SSC Stenographer में भी ये कई बार पूछा गया है कि लाई तथा ले में क्या डिफरेंस होता है, क्या प्रॉब्लम आती है, क्या समस्या आती है। आज सभी हम इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आप बस बोर्ड पर आप देखते जाइएगा और हम प्रोसेस को धीरे धीरे स्टार्ट करते हैं। यदि आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो मैं आपको बता दूं, हमारा चैनल स्पेसिफिकली स्टेनोग्राफर के लिए डेडिकेटेड है। मैं हूं दिव्यांश और अगर आप हमारा पेड ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं तो इंग्लिश का तथा जीके का पेड ग्रुप चल रहा है। आपको स्क्रीन पर मेरा व्हाट्सएप नंबर शो करेगा तो आप इस पर मुझे मैसेज कर सकते हैं। काफ़ी मिनिमल कॉस्ट है, पर मंथ के हिसाब से आपसे एक छोटा सा अमाउंट लिया जाएगा और आपको बदले में वीडियोस प्रोवाइड की जाएंगी उस पूरे मंथ के ड्यूरेशन में और आपको रेगुलर वीडियोस आपको उसमें मिल जाएंगी। और हमारा एडवांस का भी कोर्स चल रहा है और बेसिक का भी कोर्स चल रहा है। पूरी डिटेल्स आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रही होगी। ठीक है, जैसे यदि आपको बेसिक का कोर्स करना है तो उसकी फीस है मात्र ninety nine rupees per month. यदि आपका बेसिक अच्छा है, आपको एडवांस लेवल की पढ़ाई करनी है, एडवांस्ड लेवल की यदि आपको पढ़ाई करनी है तो उसके लिए जो अमाउंट है वो है वन नाइन्टी नाइन रुपीज़। यदि आपको दोनों चाहिए, यदि आप दोनों करना चाहते हैं तो आप टू फोर्टी नाइन का बेसिक प्लस एडवांस का आप आ, कोर्स ले सकते हैं। ठीक है, ये पर मंथ के हिसाब से है, जिससे आप लोगों को भी ज़्यादा बोझ ना पड़े। ठीक है, मिनिमल कॉस्ट है ये और रेगुलर आपको वीडियोस दी जाएंगी। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं लाई एंड ले। तो देखना यहाँ पर जैसा कि मैंने लिखा हुआ है लाई। लाई का मतलब क्या होता है? लाई का मतलब क्या होता है? लाई का मतलब होता है to remain in a flat situation, मतलब कि एक फ्लैट सिचुएशन में रहना। फॉर एग्जाम्पल ये क्या है आपका मोबाइल, इसको मैं इस पर रख दूं तो ये क्या है, फ्लैट सिचुएशन पर। तो ये क्या होता है, खुद से व्यक्ति क्या हो जाए, फ्लैट सिचुएशन में आ जाए। जैसे कि मैं अभी यहां पर लेट जाऊं तो मैं क्या हो जाऊंगा, लाई हो जाऊंगा मैं यहां पर। लाई का मतलब क्या होता है, हिंदी में क्या होता है लेटना, इंग्लिश में क्या होता है to remain in a flat situation. Flat यानी समतल सतह पर लेट जाना, वहां पर पोजीशन अपनी बना लेना यानी कि लेट जाना। ठीक है, क्या होता है इसका मतलब लेटना, लाई, एल आई ई, लाई का मतलब क्या होता है लेटना। नेक्स्ट देखना दूसरा इसका मतलब क्या होता है, एग्जिस्ट करना यानी कि अस्तित्व में रहना। जैसे अपन बोलते हैं ना कि को सवाल में ही जवाब छुपा हुआ होता है, तो वो छुपा हुआ होना यानी कि अस्तित्व में रहना। तो लाई, लाई का मतलब क्या होता है? अस्तित्व में रहने के लिए भी किया जाता है, ठीक है। आपकी जो समस्या है मेरी विचारधारा में लाई करती हैं, मतलब कि मेरे दिमाग में एग्जिस्ट करती हैं, तो वो लाई का मतलब भी होता है एग्जिस्ट करना, यानी कि अस्तित्व में रहना, यानी कि छुपा हुआ होना। कुछ भी आप बोल सकते हैं लाई का मतलब। हम यूज करेंगे सेंटेंसेस से तो हमें बड़ी इजीली ये समझ में आ जाएगा, बिना सेंटेंसेस के आप बिल्कुल प्रॉपर हिंदी से इन चीजों को नहीं समझ सकते। इसलिए मैंने एग्जाम्पल्स भी काफी अच्छे रखे हैं, बहुत अच्छे से आपको इजीली चीजें समझ में आ जाएंगी। अगला देखना, लोकेट होना यानी कि स्थित होना। कोई भी आपका एरिया, आपका शहर कहां पर लाई करता है, वो जगह बताना, कहां पर लोकेटेड है, वो स्थान की बात करना। तो इसके तीन मतलब होते हैं। इसके अलावा phrasal वर्ब्स भी होते हैं, वो किसी और टॉपिक में किसी और दिन आपको बताऊंगा। अभी हम इतना अंतर समझेंगे लाई और ले में और स्टूडेंट्स को क्या प्रॉब्लम आती है। तो सबसे पहले इसके बारे में आपका, आपने इनके मतलब आपने समझ लिए, इनके मीनिंग आपको समझ में आ गए। क्या होता है? लेटना होता है, एग्जिस्ट करना या छुपा होना, छिपा होना, ठीक है, छिपा होना भी होता है। और लोकेट होना यानी कि अवस्थित होना, अवस्थित होना। इसकी आप फॉर्म देखिए, ठीक है, वर्ब्स की फॉर्म देखिए। देखिए इसकी जो फर्स्ट फॉर्म होती है वो होती है लाई, सेकंड फॉर्म क्या होती है इसकी ले। बस यहां पर कंफ्यूजन क्रिएट होती है। देखिए एक आपकी वर्ब होती है ले, ये वर्ब है, ये वर्ब की फर्स्ट फॉर्म है, इसका मतलब ही कुछ और होता है, इस ले का कुछ मतलब और ही होता है, लेकिन ये क्या है, लाई की सेकंड फॉर्म है ये ले। इनमें इंसान क्या होता है, कंफ्यूज होता है, इनमें स्टूडेंट कंफ्यूज हो जाता है कि ये ले क्या लिखा हुआ है, ये मतलब ये पास्ट में लिखा हुआ है या मेन वर्ब लिखी हुई है, तो इसमें क्या हो जाता है, वो कंफ्यूज हो जाता है, ठीक है। तो देखिए ये ले क्या है, सेकंड फॉर्म। थर्ड फॉर्म इसकी क्या होती है, लेन। थर्ड फॉर्म क्या होती है, lain. Fourth form lying, L Y I N G. देखिए स्पेलिंग किससे स्टार्ट हो रही है, एल आई ई। जितनी भी वर्ब्स आई ई से होती है, जैसे कि वाई, आपको बताऊं मैं वाई, वाई का मतलब क्या होता है, कंपटीशन, कंपीट करना। वाई का मतलब क्या होता है, कंपीट करना। देखो आई ई इसमें भी लिखा हुआ है, इसकी भी जो I N G वाली फॉर्मेट होती है वो भी वाई I N G से बनती है। ऐसे यहाँ पर लाई लिखा हुआ है तो एल वाई I N G से क्या बनी है, इसकी फोर्थ फॉर्म बनी है लेइंग। और फिफ्थ फॉर्म क्या होती है, क्रिया में एस या ई एस लगाने को क्या बोलते हैं, वर्ब की फिफ्थ फॉर्म कहा जाता है, तो लाइस, ठीक है। अब जैसे देखना, पहला सेंटेंस मैंने लिखा हुआ है कि मैं पेड़ की छाया में बैठा हुआ था, लेटा हुआ था, मैं पेड़ की छाया में लेटा हुआ था। देखो एक होता है खड़ा होना स्टैंडिंग, एक होता है बैठना सिटिंग, और एक क्या होता है लेटना, तो वो क्या होता है लेइंग, ठीक है। तो देखना मैं पेड़ की छाया में लेटा हुआ था, तो I was laying under the shade of tree. क्या गलती है, पहचाना क्या?
Under the shade of tree, पेड़ की छाया के नीचे। आप बताइए पेड़ है, पेड़ की छाया हो रही है, मतलब छाया देखो ये पेड़ है, इसकी छाया यहां पर बन रही है, तो आप क्या इसके नीचे लेट सकते हो क्या पेड़ की छाया के नीचे? नहीं, पेड़ की छाया में लेटा जाता है, पेड़ के नीचे लेट सकते हो। आपका पेड़ है बहुत बड़ा होता है, उसके कवर करके आप नीचे लेट सकते हैं, लेकिन पेड़ की छाव में बैठा जाता है। ये एरर भी आती है, I was laying under the shade of tree नहीं होता, in the shade of tree. Shade यानी कि होती है छाया, तो यहां पर अंडर को भी आपको हटाना पड़ेगा, क्या होती है in the shade of tree, in यहां पर लगा देना। I was laying in the shade of tree, मैं पेड़ की छाया में लेटा हुआ था। क्लियर है इतना? ठीक है, तो देखिए ये क्या लगा दी मैंने, वर्ब की फोर्थ फॉर्म। नेक्स्ट देखना, the to the sorry the town, sorry यहां पर the town था, the town lies on the coast, मतलब जो टाउन है यानी कि आपका जो एरिया है, जो आपकी जगह है, जो आपका डिस्ट्रिक्ट है, वो कहां पर है, कहां पर स्थित है, कोस्ट के पास में। जो कोस्ट एरिया होता है ना, समुद्र के आसपास का इलाका, वहां पर स्थित है। जो टाउन कहां पर स्थित है, लाइज ऑन यानी कि located on, locates on, the town lies on the coast, कहां पर स्थित है, कोस्ट पर स्थित है। नेक्स्ट देखना, ठीक है, the problem lies in the state of mind. Problem कहां पर स्थित होती है, आपके मन की अवस्था में स्थित होती है। कहां पर एग्जिस्ट करती है, आपके दिमाग में एग्जिस्ट करती है। प्रॉब्लम नाम की कोई चीज नहीं है, आपके दिमाग ने बोला प्रॉब्लम है तो प्रॉब्लम है, आपके दिमाग ने बोला सॉल्यूशन है तो क्या है, सॉल्यूशन है। ठीक है, देखना अब एक और यूज बताता हूं, देखना, the solution lies in the question, प्रश्न में ही उत्तर छुपा होता है। इसका क्या मतलब है, प्रश्न में ही उत्तर छुपा होता है। The solution यानी कि उत्तर, लाइज इन the question, कहां पर छुपा हुआ होता है, क्वेश्चन में उत्तर छुपा हुआ होता है। लाइज का मतलब क्या होता है, छुपा हुआ होना। तीनों यूज मैंने आपको बता दिए, लेटने का बता दिया, छिपा होने का बता दिया और अवस्थित होने का बता दिया। एक सेकंड फॉर्म वाला भी हम देखते हैं, ठीक है। तो देखना, इसको मैं मिटा देता हूं, इसको रब कर देता हूं। अब मैं बोलूं कि जो बिल्ली थी, बिल्ली बेड के नीचे लेट गई, बिल्ली बेड के नीचे लेट गई, तो the cat the cat lay under the bed, under the bed. ठीक है, कहां पर लेट गई, पेड़ बेड के नीचे, पलंग के नीचे बिल्ली लेट गई। तो देखो ले, लाई की सेकंड फॉर्म मैंने लगाई है, लेट गई, पास्ट इंडेफिनिट की बात कर रहा हूं मैं, तो the cat lay under the bed. आ गया समझ में? ठीक है, तो ये क्या है, सेकंड फॉर्म का यूज कर रहा हूं मैं, लाई का यानी कि लेटने का सेकंड फॉर्म का यूज मैं कर रहा हूं। अब नेक्स्ट देखना ले। अब ये मेन वर्ब है, ले क्या है आपकी मेन वर्ब। ले का मतलब क्या होता है, टू पुट समबडी या something in a particular situation, किसी भी व्यक्ति या वस्तु को किसी सिचुएशन पर रखना, किसी भी स्थान पर उठाकर रखना। देखो पहले वाले में क्या हो रहा था, चीज अपने आप हो रही थी, जैसे कि मैं अपने आप लेट रहा था, बिल्ली अपने आप ही लेट गई, लेकिन यहां पर क्या हो रहा है, लिटाया जा रहा है किसी के द्वारा। ले में क्या होते, लाई में क्या हो रहा था, सब अपने आप हो रही थी चीजें, जैसे कि मैं अपने आप लेट गया, बिल्ली अपने आप लेट गई, कुत्ता अपने आप लेट गया। लेकिन ले में क्या हो रहा है, कोई दूसरा व्यक्ति किसी को लिटा रहा है, ठीक है। तो यहां पर क्या होता है, देखिए टू पुट समबडी, किसी को रखना या किसी वस्तु को रखना इन अ पर्टिकुलर सिचुएशन, किसी भी स्थिति में रख देना। इसका मतलब क्या होता है, रखना या फिर लिटाना भी आप बोल सकते हो, वस्तु को लिटाना, ठीक है, या बच्चे को लिटाना आप बोल सकते हो। दूसरा इसका मतलब होता है अंडे देना। दूसरा मतलब क्या होता है इसका, अंडे देना। एक मतलब क्या होता है लिटाना, दूसरा मतलब क्या होता है अंडे देना। इसकी फॉर्म देखना आप, फर्स्ट फॉर्म होती है इसकी ले, ये फर्स्ट फॉर्म है ले, इसका मतलब क्या है लिटाना। ये सेकंड फॉर्म है ले, यहां पर इसका मतलब क्या है, क्या है इसका मतलब, इसका मतलब है लेटना, अपने आप लेटना, ठीक है। देखना सेकंड फॉर्म है इसकी लेट, थर्ड फॉर्म भी क्या है इसकी लेट, फोर्थ फॉर्म क्या है L A Y I N G laying, अलग ही हो गया। देखो यहां से सिस्टम अलग, और फोर्थ फॉर्म क्या हो जाएगी इसकी लेज, फोर्थ फॉर्म क्या हो जाएगी इसकी लेज। अब देखना, she laid the baby down on the bed, उसने बच्चे को बेड पर लिटा दिया। देखो डाउन का मतलब क्या होता है, लिटा देना। तो देखिए she laid, second form लगा दी हमने, वर्ब की सेकंड फॉर्म लगा दी। She laid the baby down, उसने बच्चे को डाउन कर दिया, मतलब कि लिटा दिया, किस पर, ऑन the bed. आ गया समझ में। अब यहां पर लाई नहीं आएगा क्योंकि किसी के द्वारा काम किया जा रहा है। एक औरत है, उसने अपने बच्चे को खुद नहीं लेटी, अगर वो खुद लेट जाती बेड बेड पर तो क्या आता, she lay on the bed. देखना अंतर देखना, यदि वो औरत है ना खुद लेट जाती, खुद अपने आप लेट जाती तो क्या हो जाता, she lay on the bed. देखो सेकंड फॉर्म बता रहा हूं ये, she lay on the bed, वह बेड पर लेट गई, ऑन the bed, वह बेड पर लेट गई। लेकिन यहां पर क्या है, उसने अपने बच्चे को बेड पर लेटाया, तो she laid the baby down. अब देखिए ये क्या है, सेकंड फॉर्म, लेटाने का मतलब है ना, ये क्या है सेकंड फॉर्म। आ रहा है समझ में आ रहा है? अच्छे से देख लेना, दो तीन बार आप देख लोगे वीडियो तो आपको ये समझ में आ जाएगा, ठीक है, अच्छे से आपको ये समझ में आ जाएगा। नेक्स्ट देखना, he laid the tray on the table. यहां पर क्या है, उसने टेबल को, इसने ट्रे को कहां पर रख दिया, टेबल पर रख दिया। He laid the tray on the table. वो चाय वाली ट्रे आती है ना, सत्कार करते हैं हम मेहमानों का, और फिर वही हमसे बोलते हैं और बेटा नौकरी लग गई क्या? और बेटा क्या कर रहे हो, पढ़ाई कर रहे हो बेटा, अभी तक पढ़ ही रहे हो बस। वही उनको हम क्या करते हैं, ट्रे में आके क्या देते हैं, हम चाय पिलाते हैं, फिर वही अपनी लेते हैं। He laid the tray on the table, उसने ट्रे को कहां पर रख दिया, यहां पर रखने का मतलब है यहां पर रख दिया। देखो डाउन कर दिया मतलब लिटा दिया, और रख देना मतलब सीधा लेट। उसने टेबल को कहां पर रख दिया, सॉरी ट्रे को टेबल पर रख दिया। नेक्स्ट देखना, टर्टल्स यानी कि कछुए, ले their egg. अब देखना ये टर्टल्स क्या है, बहुवचन है, इसलिए ले अकेले का यूज किया है फर्स्ट फॉर्म का, ठीक है। Turtle lay their eggs in the sand, कछुए अपने अंडे कहां पर देते हैं। देखो एक और मतलब क्या है इसका, अंडे देना। ले का एक और मतलब क्या होता है, अंडे देना। कछुए अपने अंडे कहां पर देते हैं, रेत में देते हैं, ठीक है। कछुए अपने अंडे रेत में देते हैं। सैंड यानी क्या होता है, रेत। Turtle lay their eggs in the sand, clear है। नेक्स्ट देखना, the Kuku, Kuku यानी कोयल, लेज। अब देखिए ये क्या लगा दी वर्ब की फिफ्थ फॉर्म, किसकी, ले वाले की। The cuckoo lays its eggs, cuckoo अपने अंडे कहां पर देती है, इन अदर बर्ड्स नेस्ट, दूसरे पक्षियों के घोंसलों में अपने अंडे देती है। यदि आपने थ्री इडियट्स देखा होगा तो उसमें वो चतुर जाता है वायरस के पास में, तो वो पूछता है वायरस किसमें क्या है, तो कहता है ये कोयल बर्ड, ये क्या है, कोयल बर्ड, ये कोयल के अंडे हैं। तो बोलता है गलत, कोयल अपने अंडे कभी भी खुद का घोंसला नहीं बनाती, दूसरे के बच्चों को गिरा देती है और अपने बच्चे वहां पर अंडे वहां पर रख देती है। तो वही सेम चीज यहाँ पर आती है। कुकू क्या करती है, अपने अंडे कहां पर देती है, लेज अपने अंडे कहां पर ले करती है, दूसरे पक्षियों के घोंसलों में। नेक्स्ट देखना, the grapes were laid to dry on rocks. Grapes को ये देखिए पैसिव में गया हुआ है, ये किस में गया है, पैसिव में गया हुआ है। The grapes यानी कि अंगूरों को चट्टान पर सूखने के लिए लिटा दिया गया या रख दिया गया। अंगूरों को, the grapes were laid, अंगूरों को रख दिया गया। लेड करना मतलब थर्ड फॉर्म आ गई इसमें, पैसिव में जा रहा है, ये क्या आ गई, थर्ड फॉर्म आ गई। लिटा दिया कहां पर, सूखने के लिए चट्टान पर, चट्टान पर सूखने के लिए अंगूरों को रख दिया गया। आ गया ये समझ में। देखिए ये पैसिव है, आपको पता होना चाहिए पैसिव में क्या आती है, बी प्लस वर्ब की थर्ड फॉर्म। यदि नहीं पढ़ा तो भाई आपका बेसिक बड़ा कमजोर है और आपको कोचिंग लेने की सख्त जरूरत है, ठीक है। देखना अब एग्जाम कैसा परेशान करता है, आप कैसे पहचानोगे भैया हम इसमें लाई लग रहा है या ले वाला यूज लग रहा है, ठीक है। तो देखो बड़ा ही इसका क्या है, सिंपल सा तरीका है।
देखिए यहाँ पर ये क्या है, she lay on the bed, ठीक है। अब आप यहाँ पर समझ जाना है, इसका मतलब क्या है, ये लाई की सेकंड फॉर्म आ रही है। यदि ये क्या होता ले यानी कि लिटाने वाली बात होती तो फिर इसमें एस I S लगना चाहिए था, इसमें एस I S लगना चाहिए था। जैसे कि अगर मैं बोलूं she lays her baby on the bed, on the bed. अब देखना जरा ध्यान से, दिमाग लगाना अपना। आपको पता है प्रेजेंट इंडेफिनिट में क्रिया में एक वचन के साथ क्रिया में क्या लगता है, एस या ई एस का यूज किया जाता है। यहां पर देखना, यहां पर एस या ई एस का यूज नहीं किया जा रहा है, इसका मतलब ये लाई वाले की बात कर रहा है, ठीक है। और इसके बाद कोई ऑब्जेक्ट भी नहीं आ रहा, इसके बाद में कोई ऑब्जेक्ट भी नहीं आ रहा, जिसको लिटाना है उसके लिए कोई ऑब्जेक्ट नहीं आ रहा, इसका मतलब ये खुद ही लेट रही है। She lay on the bed, वह बेड पर लेट गई। यहाँ पर क्या है, she lays her child. अब देखिए ये क्या है, लिटाने वाला, ये क्या है लिटाने वाला, ले जो वर्ब है आपकी वो यहाँ पर लिखी हुई है। She lays her baby on the bed, वह अपने बच्चे को लिटाती है, कहां पर, बेड पर लिटाती है। तो एक और चीज याद करना, लाई के बाद में जैसे जो आपका फॉर्मेट होता है ना, देखना लाई के बाद में कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता, लाई के बाद में कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता, लेकिन ले के बाद में हमेशा क्या आता है, ऑब्जेक्ट आता है। ले के बाद में क्या आता है, हमेशा ऑब्जेक्ट आता है, ठीक है। यहां पर देखना I was laying, the town lies, कहीं ऑब्जेक्ट नहीं है, the town lies, the town lies, कहीं पर ऑब्जेक्ट नहीं है। She lay on the bed, कहीं पर ऑब्जेक्ट ही नहीं है। लेकिन यहां पर देखना she laid the baby, he laid the tray, turtle lay their eggs, the cuckoo lay its eggs, सब में क्या आ रहा है आपका ऑब्जेक्ट आ रहा है, हमेशा क्या आ रहा है ऑब्जेक्ट, और लाई में कभी भी ऑब्जेक्ट नहीं आता, ठीक है। तो आपको I think अच्छे से समझ में आया होगा। और यदि आपको रेगुलर पढ़ना है, रेगुलर वीडियोस यदि आपको चाहिए तो आप मेरा telegram group ज्वाइन कर सकते हो। साथ ही जीके का भी आपको डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगी, जीके की भी regular videos only S S C specifically videos provide की जा रही है। बड़े जल्दी ही आपका सिलेबस भी खत्म हो जाएगा और बड़ा अच्छा लगेगा आपको जीके पढ़ के भी सर से, ठीक है। और मेरा है इंग्लिश का, तो आप कर सकते हैं, ठीक है। अब मिलता हूं मैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।